Nitish Kumar के काम से इतने गदगद हो गए Ravi Kishan कि वो बिहार और नीतीश कुमार के लिए लगे कसीदे पढ़ने। क्या कुछ कह दिया है Ravi Kishan ने और कौन सा वो नीतीश कुमार का काम है जिससे Ravi Kishan गदगद हो गए, इस पूरी जानकारी से हम आपको रूबरू कराएंगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. Nitish Kumar का काम बोलता है और इस बात को लेकर Ravi Kishan भी काफी खुश नजर आ रहे हैं, खूब गदगद हो गए हैं। नीतीश कुमार की प्रशंसा में खूब कसीदे पढ़ रहे हैं और नीतीश कुमार ही नहीं बिहार वासियों को भी सलाम कर रहे हैं। क्या कुछ हुआ है तो हुआ यह है कि बिहार फिल्म प्रोत्साहन नीति 2024 को राज्य मंत्रिमंडल से मंजूरी मिल गई है, जिसके बाद Ravi Kishan जो है वो बहुत ज्यादा खुश हो गए हैं, बहुत ज्यादा ही उत्साहित नजर आ रहे हैं और उन्होंने एक वीडियो भी बना डाला है जिसमें वो नीतीश कुमार की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें वो बिहार सरकार की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं और जिसमें वो बिहार की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। Ravi Kishan ने कहा है कि मुझे पहला स्टार जो है वो बिहार ने ही बनाया है, बिहार की जनता ने ही बनाया है। और जब अब बिहार इंडस्ट्री के लिए इस तरीके से काम हो रहा है और जिस तरीके से प्रोत्साहन राशि दी जाएगी अब फिल्मों को, वो काबिले तारीफ है। इसलिए नीतीश सरकार की मैं तारीफ करता हूं, प्रशंसा करता हूं, उनके पूरे मंत्रिमंडल को मैं धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने बिहार के फिल्म इंडस्ट्री को बेहतर बनाने के लिए जो काम शुरू किया है वो न सिर्फ बिहार के बड़े स्टारों के लिए बल्कि छोटे-छोटे स्टारों को भी बहुत सारा काम मिलने वाला है। प्रोत्साहन राशि भी कम नहीं है, 2 से 4 करोड़ की प्रोत्साहन राशि बिहार सरकार की तरफ से दी जाने वाली है, जिसको लेकर Ravi Kishan बहुत ज्यादा उत्साहित नजर आए। उन्होंने बहुत तारीफें की। उन्होंने बिहार के बारे में भी कहा कि बिहार एक ऐसा राज्य है जिसमें कई ऐसे स्थल हैं, कई ऐसे जगह हैं जहां पे शूटिंग हो सकती है, बहुत खूबसूरत राज्य है और जब वहां पे शूटिंग होगी तो इससे जो रेवेन्यू जनरेट होगा वो बिहार सरकार के हित में होगा, बिहार सरकार के बेहतरी के हित में होगा, बिहार के हित में होगा। इसके अलावा उन्होंने बोला कि टूरिज्म भी बढ़ने वाला है अगर ये रेवेन्यू जनरेट होगा, जिस तरीके से मूवी में लोग इंटरेस्ट दिखाएंगे, छोटे-छोटे कलाकार भी बड़े कलाकारों की तरह आगे आने की कोशिश करेंगे, इसके बाद लोग भी बाहर से आएंगे और लोग भी यहाँ पे आके मूवी शूटिंग का हिस्सा बनेंगे, जिससे कहीं ना कहीं टूरिज्म भी बढ़ेगा बिहार का। इसके अलावा अगर बिहार की जो जगहें हैं जो मूवी में फिल्माए जाएंगे उसे देखने के बाद भी लोग यहाँ पे आएंगे और इससे भी टूरिज्म में काफी इजाफा होने वाला है। बिहार बहुत खूबसूरत राज्य है, जरूरत था इसे एक अच्छे पटल पे लाने की और उसकी शुरुआत जो है वो नीतीश कुमार ने कर दी है। इस तरीके से कसीदे पढ़ते हुए नजर आए Ravi Kishan. बिहार में जिस तरीके से काम हुआ है फिल्मों के लेके, जो बिहार फिल्म प्रोत्साहन नीति 2024 है उसको मंजूरी मिलने के बाद जो उत्साह बिहार के कलाकारों में देखने को मिला है उसके मद्देनजर Ravi kishan ने अपना ये बयान दिया है। वहीं सिर्फ Ravi kishan नहीं बल्कि अवधेश मिश्रा, उसके बाद विनय आनंद, इन सब लोगों ने आके बयान दिया है और सब लोग काफी गदगद हैं, खुश हैं, नीतीश कुमार के इस कार्य की प्रशंसा कर रहे हैं। मतलब जितने भी जो छोटे कलाकार हैं, बड़े कलाकार हैं, इससे काफी ज्यादा प्रभावित हो सकते हैं। वो लोग जो नुक्कड़ नाटक खेलते थे वो लोग भी अब फिल्मों में आ सकते हैं, क्योंकि अब फिल्में जो है वो थोड़ी सस्ती हो जाएगी प्रोड्यूसर के लिए बनाना। और अब इस वजह से ये माना जा रहा है कि बिहार में फिल्में जो है वो पहले से बेहतर क्वालिटी की बनेगी और इसके अलावा बिहार की जो फिल्में होगी वो अब बाकी राज्यों के फिल्मों को भी टक्कर देगी। मतलब धीरे-धीरे करके बिहार की फिल्मों में सुधार देखने को मिलेगा और बिहार की फिल्म इंडस्ट्री जो है वो बेहतरी की तरफ आगे बढ़ेगी। और अवधेश मिश्रा ने भी ये बात कहा कि जिस तरीके से ये कार्य हुआ है, जिस तरीके से बिहार में फिल्मों को प्रोत्साहन राशि मिलेगी और उसको लेके मंजूरी जो हो गई है, उसके बाद छोटे-छोटे कलाकार जो हैं वो भी सामने निखर के बाहर आएंगे। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके और जो नीतीश सरकार ने ये फैसला लिया है कि बिहार फिल्म प्रोत्साहन नीति 2024 को मंजूरी दे दी है और अब आने वाली फिल्मों को प्रोत्साहन राशि के रूप में पैसे भी दिए जाएंगे, इसको लेके आप क्या सोचते हैं कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक जरूर पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।